हाई बच्छाफटी वेलकम टू सीए सेकर्णी बच्छो आटके क्लास में पढ़ रहे हैं क्लास 11 एकसर साइज बिसका सी कुशं सरी बुक पॉलो कर रहे हैं आरे संगरवाल टोपिक है कोडेन Bundes chap 10 है और वीडियो नहीं देख एट प्लेडय से के वीडियो देख रहा हैं जीरो कॉमा फाइब से, यहां लेखो, given क्या है, आपके पास, given है, theta is cost 2 कितना, 30 degree, ठीक है, और equation of line के लिए क्या है, चाहिए, यहां पर, m, m मतलब कौन सा, slope, तो m बराबर क्या लिखेंगे, 10 theta, तो 10 30 degree, और 10 30 degree कितना होता है, 1 by root 3 होता है, ठीक है, अब यहां पर से देखो, equation of line, यहां क्या लिखेंगे, equation of line, क्या formula होता है, y minus y1 बराबर, m into कितना, x minus x1, अब यहां से, यह कहां से पास कर रहा है, यहां लिखो, it is passing through, कहां से पास कर रहा है, 0,5 से, यह हो जाएगा, x1, यह हो जाएगा, y1, तो यहां y minus कितना 5, m के जगा कितना 1 by root 3 देंगे, और x minus x1 कितना हो जाएगा, 0, सहुझ में रहा है, चलो, इधर multiply कर दोगे, तो यह हो जाएगा, root 3 y, minus इधर से करोगे, तो 5 root 3, इधर कितना हो करेंगे root 3y minus 5 root 3 minus x लिख सकते हैं x को इदर लियाएंगे तो yes अब क्या करेंगे minus को common ले लो क्योंकि x हमेशा positive चाहिए दे यह भी minus हो जाएगा root 3y यह minus है तो यह plus हो जाएगा यह minus है तो यह भी plus हो जाएगा बरावर 0 माइनस खतम हो जाएगा इधर जाएगा तो यहाँ पहले x को लिख हो फिर minus root 3y और पलस इधर से 5 root 3 equals to 0 यही final हो जाएगा क्या equation of line ठीक है चलो next question देखते है अच्छे इसका answer में लाले है आजब 9 number question है x minus root 3y plus 5 root 3 ठीक है चलो 10 number question इसी के आधार पर है सेम है सिर्फ equation of inclination दिया हुआ थीटा दिया हुआ है वन कुप्टी डिग्री तो पहले क्या निका लेंगे हम माइनश कितना थर्ट्री लिए यहां पर क्या निकला था रूट बन बाइट रूट थे हैं और क्या निकला था रूट रूट रूट्ट अब यहाँ पर क्या लिखेंगे लिखो equation of line क्या होता है formula y minus y1 बराबर m into कितना x minus x1 होता है ना चालो अब यह कहां से pass कर रहा है देखो it is passing through 3, minus 5 यहाँ पर क्या लिखेंगे it is passing through 3, minus 5 यहाँ हो जाएगा y y1 के जगाँ minus 5 यह हो जाएगा plus 5, m के जगाँ पर कितना minus 1 upon root 3, x minus x1 के जगाँ पर कितना हो जाएगा, ठिक है? root 3 को इदर multiply कर जोगे, तो root 3 y, minus कितना है इदर से? root 3, यहाँ minus बचा, तो इदर multiply कर होगा, minus x, यहाँ minus minus प्लस 3 सब को ठैकर किधर ले आवे तो यह कितना हो जागा एक्स प्लस रूट 3Y प्लस कितना 5 रूट 3 इधर आयागा तो माइनस 3 इसको ब्रैकट में लिख दो बरावर में इधर 0 यही हो जागा क्या equation of line ठीक है चला 10 के बाद 11 number question में चलो यहां पर से किस से पास करेगा जीडो जीडो से और आपके पास एंगल दिया हुआ है 120 डिग्री तो यहां पर से कहा लिख रहेंगे 11 number में तो यहां पर से से एंब बनाबर लिखिये 10 120 डिग्री 120 डिग्री को क्या लिख हो गए बुरो 180 डिग्री और माइनस कितना 60 डिग्री दिखेंगे तो टैन 180 माइनस ठीटा क्या वाता माइनस 10 ठीटा अब यहां पर से जाखो माइनस ठीटा रूट 3 एंब वाई लूं कितना निकला माइनस डूट 3 एंब बराबर माइन नहीं यहां पर से कितना निकला माइनस रूट 3 ठीक है अब लिखो एक्वेशन आफ्लाइन क्या लिखेंगे एक्वेशन आफ्लाइन यहां पर क्या लिखेंगे it is passing through क्या लिखेंगे it is passing त्रू कहां origin मतलब 0, 0 x1 और y1 दोनों को जागा जागा यहां कितना हो जागा y minus 0 y minus 0 is question कितना m, m के जगापर minus root 3 x minus इधर 0 यह कितना हो जाएगा y बरावर minus root 3 x इसको उठा करके इधर ले आओ गए root 3 x plus y बरावर 0 final answer यहीं होगा देखाना अभी हमने तीन question करा तीनों में क्या है सिर्फ change क्या रहा है angle और point change हो रहा है angle और point change हो रहा है angle दिया हुआ है पहले slope निकाल देंगा जिस point से pass करेगा equation of line लिखके point pass करा देंगे m का value put कर देंगे answer final आ जालगा इसका screenshot लिजे फिर हम आगे चलते हैं बच्चो 12 number question है find the equation of a line which cuts of intercept intercept 5 on x-axis and makes an angle 60 degree with the positive direction of इसके x-axis के तो theta कितना दिया हुआ है 60 degree राइट तो theta दिया हुआ है तो आप क्या निकालेंगे पहले slope मिकालेंगे m बराबर कितना हो जाएगा 1060 degree और 1060 degree कितना होता है root under 3 होता है होता है ना मालनों यहाँ पर से यह कोई line है आपके पास ठीक है ना जो किसको cut कर रहा है 5 on x-axis को cut कर रहा है यहाँ पर 5 पर इस वाले point को क्या लिखेंगे यह 5,0 लिख सकते हैं तो आप यहाँ पर से क्या हो जाएगा let equation of line के लिए क्या formula होगा लिको y-y1 बराबर m into कितना है x-x लिको उस्चल यही है सिर्फ language बदल गया बनने का तरीका यही है ठीक है ना तो यहाँ पर से कहाँ से pass करेगा यह it is passing through it is passing through कौन सा point से pass कर रहा है 5,0 x के जगा पर 5 x1 के जगा पर 5 y1 के जगा पर 0 y-0 m के जगा पर आपका root 3 हो जाएगा x-x1 के जगा 5 हो जाएगा यहाँ y बराबर कितना हो जाएगा root 3 into x multiply करेंगे तो minus 5 root 3 सब को उठा करके इधर ले आओगे तो minus root 3 x उसके बाद plus y फिर इधर लिखोगे तो plus 5 root under 3 बराबर 0 minus common ले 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 तो minus वाला plus और plus वाला minus अरे हो जाएगा चला तो final answer कितना हो गया root under 3 x minus 5 minus 5 root under 3 equals to 0 यह answer हो जाएगा चला है नेक्स्ट है आपके पास 30 number point the equation of a line passing through this one point and perpendicular to a and b जाएग सब्सक्राइब पहले यहां लिखेंगे solution क्या लिखेंगे solution लिखो equation of line equation of line क्या होता है y minus y1 बडावर कितना m into कितना x minus xy यह कहां से pass कर रहा है point P से यहां लिखे it is passing through point P कितना है 4, minus 5 x1 और y1 के जगा पर value put कर दो ay plus 1 sorry y1 कितना है minus 5 यहां दो जगे तो plus 5 m अपमे जगा सही है x minus x1 के जगा पर 4 रख दो ठीक है ना इसको माहनो equation first ठीक है अब यह जो line है a b के क्या है parallel है ठीक है ना यहां पर से देखो अब यहां पर से लिखेंगे क्या slope of a b क्या लिखेंगे slope of a b slope of a b a b का slope निकानने के लिए का formula होगा दो point से pass करता है तो बोलो बोलो y2 minus y1 बट्टा में कितना x2 minus x1 यह x1 y1 यह x2 y2 तो 4 minus 7 तो 4 minus 7 x2 कितना minus 2 minus 3 यह कितना हो जाएगा 4 minus 7 तो minus 3 आ नीचे में कितना minus 5 यह कट गया तो 3 upon 5 ठीके ना यह किसका slope निकला बोलो बोलो slope of a b निकला ठीके ना question में खाकाता है कि जो line 1 है जो equation 1 किसके है a b के parallel है यहाँ पड़ से देखो according to the question line 1 इसका ना मालनो equation फस्त हो या line 1 दादो line 1 दो ना इसका ना line 1 ठीके ना equation फस्त ठाटाओ क्या है line 1 parallel है a b के line 1 parallel है किसके a b के इसका मतलब इसका line 1 का slope a b का slope बराबर होगा यहाँ पर क्या लिखेंगे slope of line 1 is equal to कितना slope of क्या a b यह क्या होगा इसको slope of a b यह a b है तो line 1 का slope कितना m है यहाँ पर आप m लिखें और a b का slope कितना 3 बटा 5 है यहाँ आप 3 by 5 लिखें m का value कितना निकला 3 by 5 अब m का value line 1 में put कर दिए यहाँ पर क्या लिखेंगे put m बराबर 3 बटा 5 in line 1 तो line 1 है y पलस 5 यहाँ लिखे y पलस 5 is close to m m के जगा 3 by 5 लिखेंगे यहाँ पर से x माइनस x1 x1 के जगा पर कितना इधर से 4 है चोड़ इस थाब को इधर multiply करोगे तो 5y 5 into 5 to 25 3 से इधर multiply करोगे 3x माइनस 12 सब को उठा करके इधर लिखेंगे तो माइनस 3x पलस 12 उसके बाद पलस 5y पलस 25 बराबर 0 तो माइनस 3x पलस कितना 5y 25 और 12 कितना हो जागा बोलो 5 दूख 7 37 हो जाएगा तो माइनस कॉमन ले लोगे तो माइनस वाला पलस और पलस वाला क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा ठीक है यह बराबर 0 है ठीक है यही आपके पास final answer हो जाएगा अज का क्लास हम लोग यहीं तक रखते हैं ठीक है उमीद करते हैं कि पढ़ाई समझ में आ रहा होगा यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूड करें और साथी साथ अपने दोस्तों के साथ सको शेर करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब भी बाई धर तक यू समझ